एंग्लो ईस्टर्न में जो मैथ्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक इंटरव्यू में, रिटर्न में नहीं, इंटरव्यू की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि रिटर्न के पेपर तो हम कल सॉल्व कर ही डालेंगे, फिजिक्स के तुम लोगों ने कर लिए होंगे, बाकी के हम लोग कल करेंगे ही करेंगे। इंटरव्यू की बात कर रहा हूं मैं, जितने क्वेश्चन मैं यहाँ पे बताऊंगा ये वो वाले क्वेश्चन है जो आज तक पूछे गए हैं, मतलब इन फ्यूचर इनमें से भी क्वेश्चन आ सकते हैं या कहीं अलग से भी आ सकते हैं, दोनों तरीके से हो सकता है। और अभी जो करेंटली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो भी मैं बता दूंगा कि कौन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आज हम लोग वो सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। चलो ठीक है यार, ये फाइल खुल गई है। अब देखो क्वेश्चन एक एक करके देखते जाते हैं। पेन बदल दे यार, यहाँ पे इस पेन से तो काम चलने वाला है नहीं अपना, से चलाते हैं या किसी और कलर से। A bike is riding from A to C and the distance between A to C is 200 kilometers. ठीक है, ये है बाइक, यहां से स्टार्ट हुई, ए से लेकर के सी तक जाती है, ए से लेकर के सी तक का डिस्टेंस जो है ये 200 किलोमीटर्स है। एप्टीट्यूड का क्वेश्चन है basically. And B is the mid point of AC, ये भी बता दिया उसने कि बी जो है इसका मिड पॉइंट है। For first half it is moving with the speed of 30 kilometre per hour, पहले ये ऐसे चल रहा है और फिर उसके बाद नेक्स्ट जो सेकेंड हाफ है वो 45 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि what is the average speed of the bike. कितने लोगों को पता है कि क्वेश्चन कैसे किया जाएगा? Just raise your hand. Ayush तू बता। हाँ, अरे वो सब मैंने बता दिया, तू बता सोल्यूशन कैसे आएगा, क्या निकालेंगे थर्टी किलोमीटर के लिए? एवरेज स्पीड तो दे ही रखी है थर्टी किलोमीटर, यहाँ से यहाँ तक की तो थर्टी किलोमीटर दे ही रखी है। टाइम निकालेंगे यहाँ पे, एवरेज स्पीड निकाली कैसे जाती है ये बताओ। Total distance upon total time. अगर आपको एवरेज स्पीड निकालनी है तो आप बोलोगे कि total distance divided by total time से डाउन। आप देखो टोटल डिस्टेंस तो तुम्हें ऑलरेडी पता है, क्या पता है? 200 किलोमीटर। मैंने क्या लिखा? अच्छा डिस्टेंस ही लिख दिया क्या? एकदम से बीके आ गया था ना एक्चुअली, कि कैरिज्मा में मैं थोड़ा इधर उधर हो गया, कैरिज्मेटिक पर्सनालिटी है बीके। आज एकदम जान मेरे गले तक आ गई थी, थोड़ी देर के बाद निकल ही जाती। बीके भाई, बीके की खतरनाक एंट्री थी उस समय।
चलो इधर आओ, इधर आओ। तो टोटल टाइम निकालना पड़ेगा, टोटल डिस्टेंस तो दिया हुआ है, टोटल टाइम निकालना पड़ेगा। टोटल टाइम कैसे निकालोगे? टोटल टाइम ऐसे निकाला जाएगा कि भाई देखो यहाँ पे स्पीड अलग है और यहाँ पे स्पीड अलग है, तो जब आप इसका टाइम निकालोगे टी वन तो वो कैसे आएगा हंड्रेड बाई थर्टी करके, और जब आप निकालोगे टी टू तो वो कैसे आएगा हंड्रेड बाई फोर्टी फाइव करके। तो जब हम यहाँ पे total distance upon total time लगाएँगे तो यहाँ से हमारा ये कैलकुलेशन थर्टी एंड फोर्टी फाइव ऐसे करके, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो, डायरेक्ट फॉर्मूला बताने वाला हूं अब मैं। डायरेक्ट फॉर्मूला क्या है? Twice V one V two. अब वो वी वन वी टू और we one plus we to कैसे आ रहा है? वो यहीं से ही आ रहा है। जैसे वो टू डी का डिस्टेंस था, वो टू डी का डिस्टेंस था divided by D by V one plus D by V two. जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये फॉर्मूला बन करके आ जाता है, यही हमने यहाँ पे किया है, ठीक है। तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला रख करके भी निकाल सकते हो। क्यों? हाँ वही वी वन वी टू वही तो है। वी वन मतलब ये पहली वाली स्पीड, वी टू मतलब दूसरी। सबको समझ में आ रही है बात? सबको समझ में आ रही है? किसी को कोई डाउट है? पक्का? ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है इसलिए मैं पूछ रहा हूँ बार बार, अगर कोई डाउट हो तो बता देना। अच्छा अगर डाउट नहीं है, चलो अगर डाउट नहीं है तो मैं बोल रहा हूं कि ये डिस्टेंस है थ्री डी का, वन थर्ड डिस्टेंस इसने चला वी वन से, नेक्स्ट वन थर्ड चला we to से और नेक्स्ट वन थर्ड चला वी थ्री से। आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ एवरेज स्पीड क्या आ रही है? हाथ, हाथ उठा लो, हाथ उठा लो, मैं सब्जी बेचना मत चालू करो। मंजीत, हाँ ठीक है। और ये भी कहां से आ रहा है? इसी तरीके से जो, जो यहां हम लोगों ने किया था ना, सिट डाउन। अब यहाँ पे क्या होगा, three D upon the whole thing आने लगेगा, वहां से आ जाएगा। सबको समझ में आ रहा है ये? नेक्स्ट क्वेश्चन, अब 1.6 मीटर टॉल बॉय, अब ये, ये क्वेश्चन है हाइट एंड डिस्टेंस का। वो क्या बोल रहा है, 1.6 मीटर, एक, एक लड़का है जिसकी हाइट है 1.6, ठीक है, 1.6 metre tall boy standing at a distance of 20 metre from a tower. Tower यहाँ पे कहीं पे है और टावर से 20 मीटर की डिस्टेंस पे ये लड़का खड़ा हुआ है। Angle of elevation of top of the tower is 30 degree. अब देखो यहाँ पे उसने उस लड़के की हाइट को कंसिडरेशन में लिया है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन यहां से लिया जाएगा, नहीं तो जनरली हम क्या करते हैं, यहाँ बिल्कुल ग्राउंड से ले लेते हैं, लेकिन क्योंकि वो लड़के की हाइट को भी कंसिडरेशन में ले रहा है, तो अब आप एंगल ऑफ एलिवेशन जब लोगे तो कहां से लोगे, अब आप लोगे यहां से, और वो कितना बोल रहे हैं, 30 डिग्री, ये है 30 डिग्री। चलो ठीक है, तो बोल रहा है कि find the height of the tower. अब इसको आप मान लो ए बी, और ये आपका हो गया सी डी और ये हो गया आपका ई। ठीक है, अगर ये 20 मीटर है तो ऑफ कोर्स ये भी कितना होगा, 20 मीटर होगा। अब हम आ जाते हैं ट्राइंगल ए ई सी में। ट्राइंगल ए ई सी में आओगे तो tan 30 डिग्री, ये कितना, इसको मैं मान लेता हूँ एच है, ये, ये है एच, तो ये आ जाएगा एच अपॉन ट्वेंटी। तो एच का वैल्यू क्या आ जाएगा, twenty into tan thirty degree यानी कि वन बाई रूट थ्री। तो एच का वैल्यू क्या आ गया, ट्वेंटी बाई रूट थ्री। तो टावर की हाइट कितनी होगी, twenty by root three plus, इसको सिंप्लीफाई कर लो, ठीक है, तो अपने पास आंसर आ जाएगा अपने पास। सबको ये बात समझ में आ रही है कैसे वो? बिल्कुल सिंपल सा हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बहुत पूछे गए लास्ट ईयर तक, तो इन्हीं में से ही पूछा जाता था, फिर उन्होंने थोड़ा सा चेंज किया, प्रोबेबिलिटी वगैरह भी पूछने लगे, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन वो अभी भी पूछते हैं, ऐसा नहीं कि पूछेंगे नहीं, अभी भी पूछे जाते हैं क्वेश्चन। हाँ, डिप्रेशन एंगल वो ऊपर से जब नीचे देखोगे। If one worker can pack 15 packets, 15 packets in 2 minute, ठीक है, 2 मिनट्स, और दूसरा वाला 15 पैकेट्स को पैक करता है कितनी देर में, 3 मिनट्स में। तो अगर मैं इसकी पहले वाले की स्पीड देखूँगा पैकेट्स को पैक करने की, तो क्या हो जाएगा, 15 बाई 2 पैकेट्स पर मिनट, और दूसरे वाले की देखूँगा स्पीड तो ये आ जाएगी 15 बाई 3, यानी कि ये 7.5 हो गया और ये 5 हो गया। तो अगर दोनों लोग मिल करके पैक कर रहे हैं तो स्पीड तो दोनों की ऐड हो जानी चाहिए, तो कंबाइंड स्पीड कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी 12.5, दोनों को ऐड कर दोगे इतने पैकेट्स पर मिनट। अब वो बोल रहा है कि 300 पैकेट, ठीक है, तो यहाँ पे देखो यूनिटरी मेथड अगर आपको लगाना हो बहुत बिल्कुल आसान है। Since 12.5 packets can be packed in how many minutes, 1 minute, then 300 packets कितने में जाएँगे, तो आप बोलोगे कि 300 डिवाइडेड बाय 12.5। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, आंसर क्या आ रहा है 24। तो 24 इज द करेक्ट आंसर। समझ में आ रहा है सबको? ये जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ भाई रट लेना, और इनके जैसे दो चार क्वेश्चन अपने के यूनिटरी मेथड पढ़ा हुआ है ना बचपन में। 12.5 पैकेट एक मिनट में पैक हो जाते हैं, तो 300 कितने में पैक होंगे, 300 डिवाइडेड बाय, समझ में आ रहा है ये कैसे हो रहा है? हाँ, पहले एक पैकेट का निकालो और फिर 300 पैकेट।
The average age of boys in a classroom is 16 years. अब उस क्लासरूम में कितने बॉयज अभी हमें नहीं पता। यहाँ पे खास बात यह है कि बॉयज और गर्ल्स का नंबर उसने नहीं दिया, लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप यहाँ पे ले लो कि वहाँ पे क्लास में जो बॉयज है, नंबर ऑफ बॉयज है एक्स और नंबर ऑफ गर्ल्स है वाई। ठीक है, अब एक्स और वाई के टर्म्स में आंसर आएगा। तो average age of boys in a classroom is 16 years. तो अगर हम केवल बॉयज की टोटल एज निकालेंगे, टोटल एज ऑफ बॉयज, तो वो कितना आ जाएगा, 16x आ जाएगा। और इसी तरीके से टोटल एज ऑफ गर्ल्स निकाली जाएगी तो, तो वो आ जाएगी 15y, क्योंकि गर्ल्स की 15 है ना। अब वो बोल रहा है कि बताओ एवरेज एज स्टूडेंट की कितनी है। तो अब स्टूडेंट की बात की जा रही है, गर्ल और बॉय की बात नहीं की जा रही है। तो जब आप अब एवरेज एज निकालने जाओगे तो आप बोलोगे कि जो भी टोटल एज है वो कितनी है, sixteen x plus fifteen Y है, डिवाइडेड बाय क्या होगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, एक्स और वाई स्टूडेंट लिए थे ना, तो ये आ जाएगा, दिस इज द आंसर। वहाँ पे वो ये एक्सपेक्ट करता है कि आप आंसर किसके फॉर्म में निकालोगे, एक्स और वाई के फॉर्म में। In a triangle A B C, देखो in a triangle A B C, B is the right triangle, right angle, ये हो गया। और ये है सी, जहाँ पे उसने बोल रखा है कि tan सी का वैल्यू इज व्हाट, फोर बाई थ्री, ठीक है, एंड हाइपोटेन्यूज 25 यूनिट्स, इसको ले लिया मैंने एक्स, इसको ले लिया मैंने, यस नो। Tan C क्या है, फोर बाई थ्री है, फोर बाई थ्री है, tan C four by three है। हाँ, तो x की वैल्यू 4 और y की वैल्यू 3 नहीं होगी, क्योंकि 4 और 3 होती तो AC का वैल्यू 5 आ रहा होता, बट AC का वैल्यू क्या आ रहा है, 25। मतलब जो आप बोल रहे हो वो ठीक नहीं है, हमें कुछ और सोचना पड़ेगा यहाँ पे। तो हम अब ये जो, ये जो x और y लिया हुआ है ना, या तो आप इसको x और y लो, या अगर आपको x और y नहीं लेना है तो आप क्या कर सकते हो, ये किस रेशियो में आएगा, फोर इज टू थ्री के रेशियो में आएगा। तो आप चाहो तो इसको ऐसे ले लो, ये है फोर एक्स और ये है थ्री एक्स, ठीक है। आप लगाओ पाइथागोरस थ्योरम, तो ये आएगा sixteen x square plus nine x square equal to का स्क्वायर। अब यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन निकाला तो सिक्सटीन प्लस नाइन कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव, और ये आ रहा है ट्वेंटी फाइव स्क्वायर, एक ट्वेंटी फाइव कैंसिल किया तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, फाइव। अगर एक्स का वैल्यू फाइव आ गया तो ए बी कितना आ जाएगा, फोर एक्स, और, अ, ये क्या है बी सी, ये कितना आ जाएगा, थ्री आ गया। Is that clear?
The area of a triangle is 80 centimetre. Triangle के बारे में और कुछ नहीं बताया गया है, सिर्फ ये बोल दिया गया है कि area of a triangle is, अब ये ट्राइंगल है सपोज एबीसी, और इस ट्राइंगल का एरिया कितना है 80 सेंटीमीटर, बल्कि सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए यहाँ पे। If its sides are 10, 20 and x, ठीक है। अब मैंने मान लिया, मान लो ये है 20 और ये है 10 और ये है x। Find the third side, कैसे निकाल सकते हैं इसको हम लोग, क्या होगा?
मैं बताऊँ?
आ, हाँ, ऑनलाइन में कोई बोल रहा है, समर्थ बताओ,
तो पहले साइड, पहले एरिया से साइड निकालो, फिर साइड से पैरामीटर, फिर पैरामीटर से दूसरी तीसरी साइड निकल जाएगी।
पहले एरिया से साइड कैसे निकलेगी वो बताओ मुझे,
सर सर एरिया का फार्मूला
कौन सा वाला?
half half into base into height से।
Exactly, half into base into height use करना पड़ेगा। मैं यही सुनना चाहता था। यहाँ पे आपको हेरोन्स फॉर्मूला यूज नहीं करना है, अगर हेरोन्स फॉर्मूला यूज करोगे तो तीन चार पेज निकल जाएँगे। यहाँ पे क्या करो, ए से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो इधर। अब, अब क्या बनेगा, जब आप एरिया निकालोगे तो क्या जाएगा, one by two into base into height, ये आएगा एटी का वैल्यू। अब देखो अगर आप एडी निकालने वाले हो तो एडी क्या हो जाएगा, eighty into two divided by twenty, base, base तो पूरा ही होगा ना, और क्या होगा बेटा। मैं ट्राइंगल कंसीडर कर रहा हूं ये वाला, तो इसमें हाइट कौन सी होगी एडी, और बेस कौन सा होगा ये, यही तो होगा। ये समझ में आ रहा है, ये नाइन टेंथ में बताते थे ये चंदन। अब इसके बाद आप आगे जाओगे तो फोर टू एट, ये था टेन, ये आ गया एट। तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट आप लोगों ने बहुत पहले बचपन में कभी पढ़ा होगा कि ये टेन है ये एट है, तो ऑफकोर्स ये क्या होगा सिक्स, नहीं तो पाइथागोरस थ्योरम लगा देना तो भी ये आ जाएगा सिक्स। अगर ये सिक्स आ गया और ये ट्वेंटी दिया हुआ है तो ये कितना आ जाएगा फोर्टी। अब अगर आप ट्राइंगल ए डी बी में पाइथागोरस थ्योरम लगाते हो तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा फोर्टीन स्क्वायर प्लस, निकाल करके बताओ जरा कितना आ रहा है, टू सिक्सटी।
Is that clear? यहाँ पे हेरॉन्स फॉर्मूला मत लगाना, मैं बार बार बोल रहा हूं, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे वहां जाकर के। यहाँ पे इस क्वेश्चन में रट लो इन सारे क्वेश्चंस को, ताकि इस तरीके के दूसरे क्वेश्चन भी कर पाओ। ये ट्रिक है इस क्वेश्चन की कि हमने क्या किया, यहाँ से ए से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया है, ठीक है, एडी बन गया है, बेस वहां पे क्या है, बी ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर, मतलब बी सी का वैल्यू वहां पे बेस है। चलो आगे चलते हैं। ये दिया हुआ है डायग्राम, इसमें हमें देखो एडी है 11, ए बी है 12, डी सी है 13, हमें फाइंड आउट करना है ए सी। पहले तो ये वाला तुम लोग ट्राई करो यार, सबसे पहले तो तुम लोग ट्राई करो, मैं तुम्हें 2-3 मिनट दे रहा हूं, इसको ट्राई करो। आपको ए सी चाहिए तो ऑफकोर्स बी सी का वैल्यू पता होना चाहिए। अब बी सी का वैल्यू अभी तक तुम्हें पता है नहीं, तो तुम यहां से डी से पहले परपेंडिकुलर ड्रॉप कर लो। तुम्हें क्लियरली पता है कि ये वाला लेंथ 11 है तो ये वाला लेंथ भी कितना होगा, 11 ही होगा। ये वाला 12 है तो ये वाला कितना होगा, 12 ही होगा। अगर मैं ट्राइंगल डी, अब इसको कोई पॉइंट मान लो, ए बी सी डी था ना, इसको मान लिया मैंने ई। अगर मैं ट्राइंगल डी ई सी की बात करता हूं तो डी ई सी में ध्यान से देखो, डी ई सी में ये 13 है, ये 12 है, तो अगर मुझे ये ई सी निकालना होगा तो ये ई सी स्क्वायर कैसे आएगा, E C square will be 13 square minus 12 square. ये इसका वैल्यू, ई सी का वैल्यू यहां से क्या आ जाएगा, पता होना चाहिए यार कि 5 होगा। पाइथागोरियन ट्रिपलेट होते हैं ये 5 12 13, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट होते हैं। इन दोनों का स्क्वायर करोगे तो ये आएगा। ये बचपन में सिखाया जाता है, जब आप सेवेंथ एट्थ नाइन्थ टेंथ में होते हो, जब पाइथागोरस थ्योरम पढ़ते हो तब ये सारी चीजें सिखाई जाती हैं, 3 4 5 6 8 10, ठीक है, ऐसे ही ये 5 12 13, ये सब पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स हैं। तो यहां से आपके पास ईसी का वैल्यू आ गया, ईसी का वैल्यू कितना आ गया, 5। तो ये पूरी साइड बीसी कितना हो जाएगा, 16, बीसी हो गया है 16, और यहां से ए बी आपके पास कितना था, 12। अब आपको क्या निकालना है, एसी। तो AC square will be what, 16 square plus 12 square, again Pythagorean triplet 20। ये जो पाइथागोरियन ट्रिपलेट होते हैं ये 3 4 5 भी पाइथागोरियन है, इनका डबल कर दोगे यानी कि 6 8 10 ये भी है, इनका डबल कर दोगे तो 12 16 20 ये भी क्या है, ये सब पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स हैं। ये सब आपको याद रहने चाहिए। समझ में आ रहा है सबको? किसी एक को भी किसी भी पॉइंट पे किसी भी जगह पर डाउट हो तो मुझे पूछ लो यार। अभी आ रहा है पक्का? वहां पे सॉल्व करवाएंगे, कर लोगे क्वेश्चन सॉल्व?
ये डायग्राम देखो, वो क्या बोलता है, इस डायग्राम में वो बोलता है क्या है, वो बोलता है कि ए बी सी जो है वो एक राइट एंगल ट्राइंगल है और वो सी पे राइट एंगल है, ठीक है। और हाइपोटेन्यूज पे कोई एक पॉइंट लिया गया है पी, जहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिए हमने, सपोज करो P Q and P R, और वो बोलेगा कि ये पी क्यू और पी आर जो आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किए इन दोनों का लेंथ जो है ये है वन, मतलब एक स्क्वायर बन गया ये वन, ठीक है। ध्यान से सुनना क्या क्वेश्चन बोलेगा, वो बोलेगा कि there is a triangle, right angle triangle ABC, right angle at C, we have taken a point P on hypotenuse and two perpendiculars are drawn on A, AC and BC, and the length of these perpendiculars, तो अपना एक स्क्वायर बन गया। अब वो बोलेगा कि ये वाला जो एंगल है थर्टी डिग्री है या सिक्सटी डिग्री है, जैसे उसने बोल रखा है, अच्छा एंगल ए उसने बोल रखा है सिक्सटी डिग्री है, तो ऑफकोर्स ये क्या हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा, कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दे देगा। और फिर बोलेगा कि अब इसका लेंथ फाइंड आउट करके बताओ, ए बी का लेंथ यानी कि हाइपोटेन्यूज का लेंथ फाइंड आउट करके बताओ। ये क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। अब ये करते कैसे है, इसमें बहुत लोग बहुत सारी कलाकारियाँ करते हैं, लेकिन इसमें कुछ नहीं करना, साइन थीटा कॉस थीटा लगाना है एंड नथिंग एल्स। आप इस ट्राइंगल को देखो, पी क्यू बी को, ट्राइंगल पी क्यू बी, ठीक है, ट्राइंगल पी क्यू बी में ये है परपेंडिकुलर और ये है हाइपोटेन्यूज। हम लगाएँगे साइन थीटा यानी कि साइन थर्टी डिग्री। तो जब मैं साइन थर्टी डिग्री लगाऊँगा तो मुझे यहाँ से क्या मिलने वाला है, P Q upon P B. तो पी बी का वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगा, one upon sine thirty. One upon sine thirty मतलब one upon one by two will be two. P B का वैल्यू आ गया। अब ये थर्टी डिग्री है तो ऑफकोर्स ये भी थर्टी डिग्री है, ये थर्टी डिग्री है तो ये भी तो थर्टी डिग्री है। अब मैं ट्राइंगल ए आर बी में आ जाता हूं, triangle A R P, P P not B, P, A R P, A R P में आ जाता हूं, क्योंकि ये तो हम फाइंड आउट कर ही चुके हैं, ये और मिल जाए तो हमारा काम खत्म। और इधर हमें बेस पता है तो यहाँ लगाएँगे हम cos thirty degree. Cos thirty degree क्या आ जाएगा, वन अपॉन पी ए। तो यहाँ से पी ए का वैल्यू क्या आएगा, one upon cos thirty, that is root three by two. तो इसका वैल्यू क्या आ गया, टू बाई रूट थ्री। तो अगर आपसे वो ये वाली वैल्यू मिल गई आपको टू बाई रूट थ्री और ये मिल गई है टू, अगर आपसे बोल रहा है ए बी कितना है तो को ऐड कर दो, यस और नो।
आराम से देख लो यार एक बार, कुछ डाउट आ रहा हो तो मुझे पूछ। नाउ ये एक डायग्राम दिया है जिसमें ए बी एक कॉर्ड है और ए बी का लेंथ फाइंड आउट करना है। If the angle A O B is, angle A O B कितना दिया हुआ है? 120 डिग्री, ये पूरा एंगल दिया है 120 डिग्री, और रेडियस इसकी दी हुई है 15 सेंटीमीटर। और वो हमसे क्या पूछ रहा है कि ए बी फाइंड करना है। अब आपको ये पता होगा कि अगर हम सेंटर से यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, और ये अगर 120 है तो इसका आधा हो जाएगा, ये एंगल 60 डिग्री हो जाएगा। अगर मैं इसको ले लूं डी और इसको ले लूं डी और ट्राइंगल बना लूं, यहाँ पे ओ ए बी था, इसको बना लिया सी, तो triangle O C A, triangle O C A यहाँ पे आ गया। यहां देखो क्या लगेगा, ये है अपने पास, ये फाइंड आउट करना है। हम क्या लगाएंगे, sine, sine 60 degree, sine 60 degree will be what, D upon 15। तो डी का वैल्यू क्या जाएगा, 15 रूट थ्री बाई टू। और हमें ए बी निकालना है, मतलब हमें क्या निकालना है, टू डी। तो ए बी का मतलब क्या हो गया, टू डी, टू डी का मतलब क्या हो गया, 15 root. Is that clear? हाँ, ऑफ कोर्स ओ ए रेडियस है तो ओ बी भी तो रेडियस ही है। ए ओ बी से कैसे निकालोगे, क्या फॉर्मूला लगाओगे वो बताओ। 45 बन कहाँ रहा है? हाँ, 45 बन कहाँ रहा है? टेन 45 वन होता है, लेकिन 45 वन कहाँ रहा है मैं ये पूछ रहा हूँ। बी पे, मतलब तुम बोल रहे हो ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल 45 क्यों बनेंगे भाई, ये 90 थोड़ी ना है। अगर ये 90 होता तो ये 45 45 होते, ये तो 120 डिग्री है ना, तो ऑफकोर्स ये दोनों क्या होंगे, 30 30 डिग्री होंगे, ठीक है ना। अगर 90 होता तो ऐसा होता, 90 नहीं है वो। फिर सबको समझ में आ रहा है? अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन ये, in this diagram find the perimeter of A B C. यहां पे देखो ये दिया हुआ है 5, ये दिया है 13 और ये वाली लेंथ दी हुई है 37, और आपको ए बी सी का पेरीमीटर फाइंड आउट करना है। करो जरा जल्दी से करो। पहले तो हम इस छोटे वाले ट्राइंगल में आएंगे, ये 13 है 5 है तो अपने आप 12 आ जाएगा।
अब आप आओगे बड़े वाले ट्राइंगल में एबीसी में। ध्यान से सुनना एबीसी बोल दो एसीबी बोल दो, यहाँ पे हमने एसीबी बोल दिया। तो हम क्या बोलेंगे, अगर मुझे एसी चाहिए तो मैं बोलूँगा AC square equal to thirty seven का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर। तो यहाँ से एसी का वैल्यू आएगा थर्टी फाइव। किसका वैल्यू आया थर्टी फाइव? एसी का, एडी का नहीं। किसका आया है? एसी का। अगर आपसे वो एडी पूछता तो आप क्या करते? एडी निकालने के लिए एसी माइनस डीसी करते। तो ये लेंथ यहाँ पे थर्टी आ जाता अगर वो आपसे एडी पूछ रहा होता। लेकिन फ़िलहाल वो आपसे एडी तो पूछ नहीं रहा है, वो आपसे क्या पूछ रहा है? पेरीमीटर। जानबूझ करके वो लोग पेरीमीटर पूछते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो सिली मिस्टेक्स तुम लोग कर रहे हो ना, कोई थर्टी प्लस फाइव की जगह थर्टी फाइव प्लस फाइव कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, उसने फाइव घटा दिया है, ये सब इसीलिए पूछा जाता है। पेरीमीटर कैसे मिलेगी? पेरीमीटर मिलेगी, एक साइड ये है, एक साइड ये है, और तीसरी साइड क्या है? ये है। तो जब आप पेरीमीटर के लिए जाओगे तो पेरीमीटर आपको कैसे मिलेगी? Thirty five plus thirty seven plus twelve, तीनों को ऐड कर दोगे तो आ जाएगा perimeter, that is eighty four. Is that clear? आप देखो ये एक डायग्राम है एंगल ऑफ एलिवेशंस, यहाँ पे एक एंगल ऑफ एलिवेशन है थर्टी और ये है सिक्सटी डिग्री। ध्यान से सुनना वो क्या बोलता है, क्वेश्चन क्या बोलता है। वो बोलता है कि एक हंड्रेड मीटर वाइड रोड है, ठीक है, सौ मीटर की चौड़ाई वाली रोड है, उसके दोनों साइड पे इक्वल हाइट के पोल है, ठीक है, इसका भी हाइट एच है और इसका भी हाइट एच है, इक्वल हाइट के पोल है। और रोड के बीच में, रोड के बीच मतलब मिडल पे नहीं, रोड के बीच में कहीं पे भी एक पॉइंट है पी, सॉरी अब यहाँ पे सपोज हम मान लेते हैं बी, क्योंकि पी क्यू मैंने यहाँ दे दिया ना, तो एक पॉइंट है बी जिससे दोनों पोल्स के एंगल ऑफ इंक्लिनेशन जो है वो थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री आ रही है। ये वो बोलेगा in between the road, between the road का मतलब मिडिल ऑफ द रोड नहीं है, बिटवीन द रोड का मतलब है कहीं पे भी हो सकता है जहाँ से सिक्सटी डिग्री और थर्टी डिग्री बन रहा है। अब वो बोलेगा कि find the height of the pole, इस पोल का हाइट बताना है। फटाफट स्टार्ट कर दो, जल्दी जल्दी बताओ यार, जल्दी जल्दी। याद कर लिया तूने तो यार, निकाल लिया तूने। और आयुष को तूने क्यों दिया ये मुझे बता, ये नोटबुक आयुष के पास है। भाई तू क्यों देख रहा है यार आयुष, तुझे शर्म नहीं आ रही? अच्छा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव गलत है भाई, कुछ तो करो कहीं से तो।
Sir fifty metre.
क्या आ रहा है बेटा?
Fifty metre.
गलत है गलत है, फिफ्टी मीटर गलत है। यार देखो सिंपल है, एक को x ले लो तो दूसरा वाला अपने आप क्या हो जाएगा, हंड्रेड माइनस एक्स हो जाएगा। अब उसके बाद दोनों ट्राइंगल में एक में टेन सिक्सटी डिग्री लगाओ और टेन थर्टी डिग्री लगाओ, x को रिमूव करो, h का वैल्यू फाइंड आउट करो, ये करना है। ट्वेंटी फाइव रूट थ्री मैंने देखो मैक्सिमम क्वेश्चन तो तुम्हें सॉल्व करने का तरीका बता ही दिया है कि कैसे किया जाने वाला है। तुम लोग पेन नहीं चला रहे हो जिसकी वजह से तुम्हारी लाइफ आगे नहीं चल पाएगी। हाँ यार मुझे एक चीज नहीं समझ में आती, आज तक कभी लाइफ में तुमने ऐसे देखा है कि मैं ऐसे पेन रख दूं और ऐसे क्वेश्चन को देखने लगूं और फिर मैं बातें सुनूं सबकी कि क्या होगा क्या होगा, और फिर क्वेश्चन की तरफ देखूं और अचानक से पेन उठे और खुद चलने लगे, खुद ही लिखने लगे और करेक्ट आंसर निकाल दे। आज तक ऐसा कभी देखा है? पता नहीं, हो सकता अगर रील वील में देखा हो तो मुझे नहीं मालूम। आईआईटीएन का पेन है, ऐसा चलता है आईआईटीएन का पेन? डायरेक्ट आंसर लिखने के लिए उठाते ना, तू इसीलिए आईआईटी नहीं गया ना भाई। किसी भी आईआईटीएन का दिमाग, कोई एक, एक अलग केस हो तो मैं नहीं जानता, हर एक आईआईटीएन की कंडीशन ये होती है कि वो आईआईटीएन इसलिए बनता है, एक क्वेश्चन को कम से कम दस तरीके से गलत करता है वो, ठीक है, तब जाकर के वो ग्यारहवीं बार में सही कर पाता है या पांचवी बार में, छठी बार में सही कर पाता है, और इतनी मेहनत करने के बाद जाकर के वो आईआईटीएन बनता है। अगर ऐसे आईआईटीएन बनने लगे कि बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे और एकदम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, तो फिर तो भाई बहुत लोग बन जाएंगे आईआईटीएन, आधी से ज्यादा दुनिया आईआईटीएन बन जाएगी। हर एक जगह का रूल यही है, आप बोर्ड का एग्जाम दो, imucet का एग्जाम दो, चाहे कोई भी एग्जाम दो, आपको पेन चला करके दो तीन गलतियां करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो यहां पे आओगे जब लिखोगे tan सिक्सटी डिग्री तो वो आ जाएगा एच बाई एक्स, तो यहां से हम निकालेंगे h equal to what, x root three, ये आ गया नंबर इक्वेशन नंबर वन। और दूसरे ट्राइंगल में आओगे तो आएगा tan थर्टी डिग्री, तो tan thirty degree will be what, h upon hundred minus x. तो यहां से जब आप h का वैल्यू निकालोगे तो ये आएगा hundred minus x divided by root three. अब क्योंकि हमें ये दूसरी इक्वेशन आ गई है, हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें x नहीं फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है h। तो हम क्या करेंगे, x को रिमूव करते हैं किसी तरीके से। कैसे रिमूव किया जाए, तो भाई x को रिमूव करने का तरीका ये है, यहाँ से x का वैल्यू निकालो और यहाँ डाल दो, तो ये आ रहा होगा h equal to hundred minus x की जगह क्या आ जाएगा, h by root three divided by root three. अब इसको सिंप्लीफाई करो, ठीक है, चाहो तो ये रूट थ्री वहां पे मल्टीप्लाई कर दो तो एक रूट थ्री एच वहां आ जाएगा, और यहाँ hundred root three minus h upon क्या आ रहा है, रूट थ्री। फिर ये रूट थ्री को उधर मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा थ्री एच, ये वाला एच जाएगा तो four h, four h equal to क्या आ रहा है, हंड्रेड रूट थ्री, तो एच का वैल्यू क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव रूट थ्री, खत्म।